Hi guys, welcome back to my channel Shine with Sheetal. आप ये जो अभी मेकअप देख रहे हैं ये कंप्लीट आई मेकअप मैंने सिर्फ एक ब्रश को यूज़ करके किया है। आपको बिलीव नहीं होता है तो मेरी वीडियो देखिए, आपको बिलीव हो जाएगा। और हाँ, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो गाइस, आज मैं अपना आई मेकअप सिर्फ एक ब्रश यूज़ करके करूँगी, जो कि है ये brush Electomania double ended brush. इसके एक साइड पे ये ब्लेंडिंग फ्लफी साइड, दूसरे साइड पे ये फ्लैट साइड। ये ब्रश मैंने 1 ईयर पहले लिया था, 200 समथिंग का था, बट अभी ये आपको अमेज़ॉन पे 245 का मिल जाएगा। तो मैं ये 1 ईयर से कंटिन्यूसली यूज़ कर रही हूँ और मैंने ये 2 बार और ख़रीद लिया है। तो ये ब्रश मुझे बहुत पसंद है। तो इस ब्रश को यूज़ करके मैं आई मेकअप करके दिखाऊंगी। और हाँ, इस ब्रश के जो ये हेयर हैं ये नायलॉन के हैं, तो कोई एनिमल को यूज़ करके नहीं बनाया है, तो ये बहुत अच्छी बात है। और ये अपनी आईज़ पे यूज़ करते टाइम मुझे बिल्कुल भी हार्श नहीं लगते, बहुत ही सॉफ्ट है और साथ में ये ट्रैवल फ्रेंडली भी है। बस आपको ये ब्रश लेके आप कहीं भी जा सकते हो, आपको ज़्यादा ब्रश रखने की ज़रूरत नहीं है, आपका आराम से आई मेकअप हो जाएगा। तो चलिए मैं अपना आई मेकअप स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले मैं अपनी आईज़ को कंसील करूँगी इस मेबलिन फिट मी कंसीलर से इन the shade medium. ये मैंने अपनी वीडियोस में बहुत यूज़ किया है। ये कंसीलर बहुत ही अच्छा है, बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी है। अगर आपके पास कोई कंसीलर नहीं है तो आप किसी फाउंडेशन को ही एज अ कंसीलर यूज़ कर सकते हैं। तो इसके बाद मैं एक ब्लेंडिंग ब्रश ले रही हूँ। इस ब्रश से मैं कंसीलर को ब्लेंड करूँगी। हमने कंसीलर लगा लिया है। इसके बाद हमें उस कंसीलर को सेट करना होता है ताकि आई मेकअप हमारा बहुत टाइम तक टिके, क्रीज ना हो। तो इसलिए मैं इस मेबलिन कॉम्पैक्ट को ले रही हूँ और इसको मैं अपनी आईलिड पर लगा रही हूँ। आई मेकअप के लिए मैं ये आई शेडो पैलेट ले रही हूँ, makeup revolution ultra eye shadows flawless. तो इस पैलेट में से मैं सबसे पहले क्रीज कलर लूँगी। ब्रश के इस फ्लफी ब्लेंडिंग साइड से मैं सबसे पहले क्रीज आई शेडो को ले रही हूँ। तो मैं पैलेट से इस ब्राउन आई शेडो को लूँगी, थोड़ा सा बस ऐसे लूँगी, और इसका नाम है प्योर चॉकलेट 25। मैं अपनी आईब्रोज को पहले लिफ्ट कर रही हूँ। उसके बाद ये जो फ्लफी साइड है उसे मैं आउटर we पे रख रही हूँ, स्मॉल सर्कुलर मोशन में ब्लेंड कर रही हूँ और इनर क्रीज में जा रही हूँ तो बैक एंड फोर्थ मोशन में ब्लेंड कर रही हूँ।
आईलिड के लिए मैं ये कॉपर शिमर ले रही हूँ, तो इसको मैं इस फ्लैट साइड ब्रश है उससे मैं ले रही हूँ और अपनी आईलिड पर लगा रही हूँ। और हमें ध्यान रखना है कि हमें क्रीज में नहीं लगाना है। अगेन मैं इस ब्लेंडिंग ब्रश को यूज़ कर रही हूँ और वही सेम ब्राउन आई शेडो को ले रही हूँ और बहुत हल्के से ऐसे टच कराते हुए अपनी लोअर लैश लाइन को स्मज कर रही हूँ। मैंने ब्रश को ऐसे ही नहीं पकड़ा है क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा आई शेडो लग जाएगा। मैं ब्रश को ऐसे पकड़ रही हूँ और फिर मैं ब्लेंड कर रही हूँ। आप चाहें तो अपनी लोअर लैश लाइन पर काजल भी अप्लाई कर सकते हैं, पर मैं अपनी लोअर लैश लाइन को ऐसे ही रखूँगी। इसके बाद मैं चाहती हूँ कि यहाँ आउटर we पर ब्लैक, तो अब हम ब्लैक कैसे लेकर आए, क्योंकि हमारे पास एक ही ब्रश है और इस ब्रश में यहाँ पर ब्राउन लगा हुआ है, यहाँ पर शिमर आई शेडो लगा हुआ है। तो मैं इस फ्लफी ब्लेंडिंग साइड को यूज़ करूँगी और मैं ऐसे स्ट्रेट ब्रश नहीं रख रही हूँ, मैं ऐसे टिल्ट रख रही हूँ ताकि ऐसे थोड़ा सा रखना है, बहुत थोड़ा सा आई शेडो आए। और फिर मैं अपने आउटर we पर ऐसे प्लेस कर रही हूँ और फिर प्लेस करते ही मैं उसी जगह पर ब्लेंड कर रही हूँ। हमें ज़्यादा ऊपर नहीं जाना है। ब्लैक आई शेडो के साथ वर्क करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, तो मैंने थोड़ा सा ब्लैक आई शेडो लिया था। अब मैं दोबारा से ऐसे टिल्ट ब्रश करके ले रही हूँ और मैं दोबारा से ब्लेंड कर रही हूँ। तो हमें थोड़ा थोड़ा लेके लगाना है, फिर ब्लेंड करना है। eyemakeup को कंप्लीट करने के लिए मैं आईलाइनर और मस्कारा लगाऊंगी। तो आईलाइनर के लिए मैं ले रही हूँ ये NY Bae matte eyeliner और मस्कारा के लिए मैंने लिया है ये इन कलर मस्कारा। तो इन दोनों को लगाकर मैं जल्दी से वापस आती हूँ। हमारा मेकअप हो गया है, अब मैं लिपस्टिक लगाऊंगी। लिप्स के लिए मैं ले रही हूँ ये NELF USA lipstick और इसका शेड है MS 107 और ये बहुत ब्यूटीफुल ऑरेंज शेड है। आप चाहें तो पीच, पिंक कोई भी कलर लगा सकते हैं। और ये लिपस्टिक क्रीमी मैट है, बहुत लॉन्ग लास्टिंग लिपस्टिक है। सो गाइज, ये है मेरा फाइनल मेकअप लुक। इन 3 प्रोडक्ट की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ये पैलेट की, ब्रश की एंड लिपस्टिक की। तो अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छी लगी हो, then please like, share and subscribe to my channel.